नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में इस स्टॉक के बारे हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Housing and Urban Development Corporation जिसको हम Hoodgo के नाम से जानते हैं यह स्टॉक अभी 164 पे ट्रेड कर रहा है 1.33% का इसने डाउन मूव दिया है कल ओके 32,741 के इसके मार्केट कैप है and 75.2% का इसका Promoter Holding है इस पे मैंने बिल्कुल Fundamental की पहले वीडियो बनाई है वीडियो में उसमें दुवारा Fundamentals की बात महीं करूंगी बट इतना जुरूर बता दू, Fundamentals काफी स्टॉंग है, काफी स्टॉंग स्टॉक है यह and बहुत potential है इस स्टॉक में, मोटी-मोटी बात कर लेते हैं, Fundamentals की वीडियो मैं प्लेलिस में आड़ कर दूंगी, आप वहाँ पर देख सकते हैं जाके तो स्टॉक अभी 50 and 200 EME से उपर ट्रेड करा है, जो कि एक अच्छी बात है इसकी PE की बात करें, तो PE मीडियन से थोड़ी सी उपर है Sales and Margin की बात करें, तो सब कुछ intact है, Sales grow कर रही है, slightly grow कर रही है बहुत जादा नहीं, बट कर रही है grow अब चलते हैं इसके चार्ट पर, चार्ट पर चले तो यहाँ पर मैंने Bollinger Band लगाया हुआ है and RSI का लगाया हुआ है तो एक indicator है, एक oscillator है, अब करें price की बात तो price जो है अभी, अभी trade करा है 163.55 पर और इसने 1.33% का down move दिया है, अभी जो यह खड़ा है अपने strong support से थोड़ा सा ऊपर खड़ा है, 160.50 and 161.20 के बीच में इसका strong support रहेगा and उससे नीची अगर ही आता है तब थोड़ी सी tension की बात हो सकती है and उसका भी मैं आपको immediate support बता देती हूँ, मुझे लगता है कि उसके बाद का यह strong support रहेगा, 149 and 150 के बीच में इसका support रहेगा पर मुझे लगता नहीं है कि इतना नीचे आएगा, okay तो अभी के लिए मैं इसको delete कर रहे हूँ, इसके support तो यह resistance की बात करें तो यह all time high पे है अभी, अभी इसके resistance आ सकते है तो यह already अपनी resistance यहां से लेके आ चुका है, और मुझे लगता है कि कल यह, I mean Monday को 29th of January को मुझे लगता है कि आप move देगा और अच्छा खासा आप move देगा, उसके reasons मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले तो इसके RSI जिसके market गिरी थी, तो RSI उसके लिए से नीचे गिर गिरी थी, काफी high थी, RSI हमारी चल रही थी, 87.27 पे, तो 90 के आसपास RSI पहांचने वाली थी, तो यह कहीं न कहीं, यह हम लोगों के favor में काम कर दे जिनको new entry बनानी है, या जिनको कुछ भी थोड़ा चाहते हैं कि long term के लिए, short term के लिए entry बनाए, तो वो यहाँ पे उनके favor में काम कर देगा है, कि RSI correct हो भी, अब फिर से यह उपर जा सकते है, देखे, यहाँ पे correct हुई थी, यहाँ से इसने move लिया, उसके बाद आप correct होने के बाद आपको कितना अच्छा 15 रुपे का move मिला है, तो यहाँ पे भी कही न कहीं वही एक चीज हो रही है, RSI correct हो के ऊपर गया है, और उसके बाद मुझे लगता है कि कम से कम यह trade करना चाहिए, कल जो मुझे लगता है, 175 के आसपास trade करेगा, probably, I'm not sure हो सकता है कि नह 20% का तो up move एक दम से देगा नहीं क्योंकि ऐसी कुछ news भी नहीं आई है भी, तो, okay, यह, हाँ, तो मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, 67% के, 67% पे अगर यह दे जाता है, तो जो मैंने आपको price बोला, उसके आसपास यह trade करता है, तो ठीक है, हो सकता है कि उस price के आसपास trade कर दूसरी बात मुझे क्यों लगता है, उपर जाएगा, क्योंकि यहाँ पर RSA correct होके, यहाँ पर यह up move देगी, यह smooth moving average को cut, अगर यह करने लगी थी और फिर नीचे आगे, अब cut करके अगर उपर जाते हैं, तो काफी अच्छे move देखने को मिल सकते हैं, okay, and अब इसके support and resistance हो आई, अभी के लिए वीडियो में कुछ खास बोलने को है नहीं, कुछ बता नहीं सकते क्योंकि कोई news नहीं आई थी, कोई कुछ नहीं, तो हाँ जी मैंने पहले भी देख लिया था, वैसे कोई news आई नहीं है, अभी जिससे price पे कुछ appear down moment का कुछ खासा फरक पड़े, and इस कीजिए, जो मैं हर एक वीडियो में बोलती हूँ, जानिये, समझिये, पढ़िये, और फिर invest करिये, thank you, and मिलते है नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, happy investing,